Hello everyone, welcome to JyotsanaStudyZone. Friends, आज की वन शॉट सीरीज़ में हम समझेंगे गमक को। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वन शॉट सीरीज़, जिसमें हम गमक के बारे में चर्चा करेंगे। और सीरीज़ को स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इसके साथ ही साथ आप JyotsanaStudyZone के WhatsApp Channel, Instagram channel और telegram channel से भी जुड़ सकते हैं। तो चलिए हम बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं अपने आज के सेशन को। तो सबसे पहले हम समझेंगे गमक की परिभाषा। गमक की परिभाषा को समझने के लिए हमें एक श्लोक याद कर लेना और समझ लेना बहुत ही ज़रूरी है। वो श्लोक कुछ इस प्रकार से है। स्वरस्य कंपो गमकः श्रोत्रचित्त सुखावह। अर्थात स्वर के उस प्रकार के कंपन को प्राचीन काल में गमक कहते थे, जिससे श्रोताओं का चित्त प्रसन्न होता था। तो ये थी इसकी परिभाषा। इसमें आपने इस श्लोक का अर्थ समझा कि स्वर के उस प्रकार के कंपन को प्राचीन काल में गमक कहते थे, जिससे श्रोताओं का चित्त प्रसन्न होता था। तो ये तो परिभाषा रही प्राचीन काल की। क्या आप सबको पता है कि आधुनिक काल में यानी कि वर्तमान काल में गमक की परिभाषा क्या है? चलिए मैं बता देती हूँ कि वर्तमान काल में स्वरों को गंभीरतापूर्वक उच्चारण करने को गमक कहते हैं। स्वरों का गंभीरतापूर्वक उच्चारण ही गमक है वर्तमान काल में गमक की परिभाषा। तो इसे आप लोग नोट डाउन करते चलिएगा। तो चलिए अब हम समझते हैं कि गमक कितने प्रकार के होते हैं और हम उत्तर भारतीय गमक के बारे में बात करने वाले हैं कि उत्तर भारतीय sangeet में गमक के कितने प्रकार माने गए हैं। पंडित शारंग देव ने गमक के पंद्रह प्रकार बताए हुए हैं। अब ये पंद्रह प्रकार कौन-कौन से हैं, चलिए इसके बारे में हम चर्चा करते हैं। सबसे पहला गमक है कंपित गमक। कंपित गमक जिसे हम खटका के नाम से भी जानते हैं, इसका मात्रा काल जो हो जाता है वो एक बटे चार इसका मात्रा काल हो जाता है। इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। ये सारे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं कि किस गमक का क्या मात्रा काल है। अब दूसरे गमक की बात कर लेंगे अगर हम, तो दूसरे गमक हमारा आ जाता है आंदोलित। आंदोलित गमक जो है वो एक मात्रा काल में कंपन करता है। ये एक मात्रा काल का गमक होता है, ठीक है। हमारा नेक्स्ट गमक है आहत। निकट के स्वर को स्पष्ट करके मूल स्वर पर आना आहत गमक कहलाता है। इसे हम कर्ण के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट हमारा गमक हो जाता है प्लावित। एक स्वर से दूसरे स्वर तक अखंड रूप से उच्चारण करना ही प्लावित गमक होता है। इसे हम आधुनिक काल में मीण के नाम से भी जानते हैं। ये जो प्लावित गमक है ये मीण के समान भी होता है, या फिर ये कहें कि मीण जो है वो प्लावित गमक के समान होता है। नेक्स्ट गमक है हमारा उल्लासित। इसमें हर स्वर अपने पहले के स्वर को ऐसे छूता है जैसे लगता हो कि स्वर हिल रहा है, तो यह स्वर उल्लासित गमक होता है। यह जो गमक है वो उल्लासित गमक का रूप है। नेक्स्ट गमक की हम बात करेंगे कि छठा गमक हमारा कौन सा है। छठा गमक हमारा है स्फुरित। स्फुरित एक बटे छः मात्रा काल का होता है। एक बटे छः मात्रा काल का होता है। कंपित स्वर का शीघ्रता से उच्चारण करते हुए मूल स्वर का स्पर्श रूप से प्रयोग करना ही स्फुरित गमक होता है। इसे गिटकरी के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंड्स, आप यहाँ पर ये ध्यान रखिएगा कि ये जो मैं आपको गमक के प्रकार बता रही हूँ ये आपको सीरियल से बता रही हूँ, तो इसका सीरियल आप ज़रूर से ध्यान रखिएगा। कभी-कभी पूछ लेता है कि आहत गमक के बाद कौन सा गमक आता है, तो ये आपको क्रम इसका पता होना चाहिए। तो ये क्रम से आपको गमक बताए जा रहे हैं। हमारा अगला गमक है त्रिभिन्न। त्रिभिन्न यानी तीनों स्थान मंद्र, मध्य और तार में वेग से संचार करने को त्रिभिन्न कहते हैं। इसे हम पुकार के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट गमक है हमारा वलित। चार स्वर को बार-बार शीघ्रता से ऐसे बजाते हैं कि उसका चक्र सा बन जाता है, वह वलित गमक कहलाता है। नेक्स्ट गमक है हुम्फित गमक। हुम्फित गमक में हृदय पर जोर लगाकर स्वरों का उच्चारण होता है, तो यह हुम्फित गमक की परिभाषा हो गई। नेक्स्ट गमक है लीन गमक। लीन गमक एक बटे दो मात्रा काल का होता है, यानी आधी मात्रा काल। तो आधी मात्रा के काल में किसी आगे या पीछे के स्वर में लीन हो जाना ही लीन गमक का कार्य होता है। तो ये हो गई लीन की परिभाषा। अब नेक्स्ट गमक के बारे में समझते हैं। नेक्स्ट गमक है तिरिप। यह एक बटे आठ मात्रा काल का होता है। तीव्र गति से स्वर का प्रयोग इसमें होता है। इसे हिलोल के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट गमक मुद्रित गमक। इसमें मुंह बंद करके स्वरों का कंपन किया जाता है। नेक्स्ट गमक है कुरुला।
इसमें स्वरों को, स्वरों का गायन गले को संकुचित करके किया जाता है। इसे गजीत के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट गमक है नामित गमक। इसमें स्वर का कंपन कोमलता से होता है। और हमारा अंतिम गमक है मिश्रित गमक। मिश्रित गमक में दो या दो से अधिक गमक का प्रयोग एक साथ किया जाता है। तो आप लोगों ने समझा गमक के बारे में कि उत्तर भारतीय संगीत में गमक की संख्या कितनी होती है। गमक पंद्रह प्रकार के उत्तर भारतीय संगीत में होते हैं, जो कि शारंगदेव जी ने बताए हुए हैं। अब अगर हम बात करें कि दक्षिण भारतीय संगीत में कितने गमक पाए जाते हैं, कितने गमक हैं वहाँ पे, तो दक्षिण भारतीय संगीत में गमक की संख्या, दक्षिण भारतीय संगीत में गमक की संख्या दस होती है। इसे आप लोग नोट डाउन जरूर से कर दीजिएगा। तो ये आपको क्लियर हो गया कि उत्तर भारतीय संगीत में पंद्रह गमक होते हैं, पंद्रह प्रकार के गमक होते हैं और दक्षिण भारतीय संगीत में दस प्रकार के गमक होते हैं। तो आपको आज का सेशन कैसा लगा हमें ज़रूर से बताइएगा। वन शॉट सीरीज़ आपके लिए कितनी बेनिफिशियल हो रही है ये हमें कमेंट में ज़रूर से बताने की कोशिश कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू करते रहिए। Thank you.